हेलो ट्रेडर्स, आज के सेशन में हमने पॉइंट ऑफ एक्शन के ऊपर एक डिस्कशन किया है, जिसमें कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने के जो प्लेसेस होते हैं, जो पॉइंट्स होते हैं और हायर टाइम फ्रेम पर किस तरह के प्राइस एक्शंस के बनने का हमें वेट करना चाहिए, इसके ऊपर काफ़ी अच्छा डिस्कशन आज के वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड सेकंड थिंग, ये हमारा TELEGRAM CHANNEL है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। लाइव मार्केट में कई सारी कॉल्स हम इसके ऊपर प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि आप देखोगे, पहले हमने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में दिया था, इसके पहले हमने एक स्टॉक दिया था आपको लाल पैथ लैब का। ये सारे के सारे वॉइस नोट्स हैं जो कि लाइव मार्केट में हम शेयर करते रहते हैं। आप ग्रुप ज्वाइन करोगे तो उसमें आपको voice note as it is ऐसा ही मिल जाएगा। क्या करना है, सेलिंग करनी है, बाइंग करनी है, किस लेवल से आपको करनी है, सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस कर देते हैं। इसके पहले हमने मारुति दिया था एंड मारुति के अंदर भी देखिए लिख दिया था लेवल पर कंफर्मेशन लीजिए एंड शॉर्ट कीजिए। तो अपना ग्रुप है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। लाइव मार्केट में जितना हो सकता है अपनी तरफ से पूरा सपोर्ट हम करते रहते हैं। दूसरा, ये कुछ पी एन एल्स हैं जो हमने यहाँ पर शेयर कर रखे हैं, आप इसको भी देख सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि हम यूट्यूब पर इतना एक्टिव नहीं रह पाते, जैसे कि हमने last two to three trading session से कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया है एंड अभी भी मंडे और ट्यूसडे के सेशन में इसमें भी इतना बिजी है, हो सकता है कि उसमें भी कोई वीडियो अपलोड ना ही हो पाए। कई बार ऐसा होता है कि यूट्यूब पर हम इतना एक्टिव नहीं रह पाते। सो आप ये ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
अब जो चीज़ हम बताएँगे उसको भी ध्यान से सुनिएगा, है ना, सुनिएगा। और क्योंकि प्रोजेक्ट्स तुम कंप्लीट करने के लिए देंगे, हम होमवर्क भी देंगे। हमने कुछ पैटर्न्स शुरुआत में बताए थे, अगर ऑलरेडी हम ये बता चुके हैं तो रिवीजन कीजिए, रिवाइज हो जाएगा। नहीं बताए तो फ्रेश ही है आपके लिए, तो इसको फिर से देखिए और समझिए क्या चीज़ें हैं, कैसे इम्प्लीमेंट करना है, कैसे हम लोग इसका यूज़ करते हैं, किस तरह से इनका यूज़ हम मार्केट में करेंगे, ट्रेड में कैसे इसका यूज़ होगा, सारी चीज़ें। क्योंकि कोई भी एक टॉपिक या कोई भी हम आपको एक टूल दे रहे हैं काम करने के लिए, तो वो टूल ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, उस टूल को इम्पॉर्टेंट बनाया जाता है। जितनी अच्छी तरह से हम उस टूल की प्रैक्टिस करेंगे, जितना कैपेबल हम खुद को उस टूल को यूज़ करने के लिए बनाएँगे, उतना ही अच्छा होगा। तो अभी इसको देखते हैं, Falling Rose. Falling Rose में होता क्या है, ये एक तरीका है जिसमें बेसिक यूज जो हम लोग करते हैं वो वॉल्यूम का करते हैं। अब वॉल्यूम्स के थ्रू हमें एक लेवल आइडेंटिफाई करना होता है। बेसिकली जो आज हम फोकस करेंगे वो एंट्री पर होगा। एक तरह से आप इसको स्नाइपर बोल सकते हो। इसको भी हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। चलिए, फर्स्ट देखिए, हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। एग्जीक्यूशन के लिए शुरुआत में हो सकता है कि कोई डेली टाइम फ्रेम का या आपका कोई एक प्री डिफाइंड एरिया हो, जैसे डेली, डेली टाइम फ्रेम हो जाएगा। अब डेली टाइम फ्रेम का मतलब ये हुआ कि आपका कोई एक ऐसा पॉइंट, आपने मार्किंग की डेली टाइम फ्रेम पर, डेली टाइम फ्रेम कर सकते हो या फिर आवरली टाइम फ्रेम पर हमने जो चीज़ बताई थी वो वाली भी हो सकती है आपकी, है ना। उसके थ्रू आपने एक एरिया निकाल लिया इस तरह का। ये डेली टाइम फ्रेम से एक तरह से आप समझ सकते हो कि आपका प्री डिफाइंड एरिया है हायर टाइम फ्रेम का। हायर टाइम फ्रेम या फिर डेली टाइम फ्रेम से जब आपको एक पॉइंट निकालो तो कुछ कुछ आपको इस तरह का पॉइंट मिल जाएगा, एक ऐसा एरिया मिल जाएगा जिस एरिया के ऊपर आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना हो। समझ रहे हैं, हमें इस पॉइंट के ऊपर ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। तो जैसे ही प्राइस यहाँ से निकला, हम लोगों ने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया।
तो एक तो तरीका ये हुआ कि आपका पहले से ही निर्धारित किया हुआ कोई एक पॉइंट है, कोई प्राइस है जिसके ऊपर प्राइस या फिर डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कर रहा है, वहां पर हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। इसके बाद में इसको और भी ज़्यादा सेफ करने के लिए जो हमने यहाँ पर दो पार्ट्स लिख रखा है, तो एक तो चलिए ये हो गया कि कोई भी एक पॉइंट के ऊपर प्राइस आपका निकला, आपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर, कर दिया। और दूसरा क्या तरीका होता है कि इसमें भी आपका एक प्री डिफाइंड एरिया है। अभी एरिया आप कैसे निकाल लो ये दूसरा चैप्टर आ जाता है। तो आपका एक ये पॉइंट हो गया। अब यहाँ पर जैसे ही प्राइस ने अप साइड की तरफ मूवमेंट दिखाने शुरू किया, हाइस जैसे यहाँ पर हुआ इस जगह पर। अच्छा, अब दोनों में फर्क क्या होगा देखिए, प्राइस एक्शंस के अंदर या फिर आप स्मार्ट मनी भी देख रहे हो तो उसमें ये होता है कि एक ब्रेकआउट के बाद हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेते हैं, और इसमें क्या होगा कि जैसे ही प्राइस ने आपका ब्रेकआउट दिखाया, हम लोग यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम पर कुछ एक फॉर्मेशंस का वेट करते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं कि प्राइस ने ब्रेकआउट भर कर दिया और हम लोगों ने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, नहीं, कुछ छोटी सी फॉर्मेशन होती है, ग्रुप ऑफ कैंडल्स की फॉर्मेशंस। वो ग्रुप आपका जो कैंडल्स होती है वो दो कैंडल्स की भी बन सकती है, तीन कैंडल्स का भी ग्रुप हो सकता है, चार कैंडल का भी ग्रुप हो सकता है, पांच कैंडल का भी ग्रुप हो सकता है। जितने बंच ऑफ कैंडल्स होते हैं उतनी ही स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन बनती है। कई बार होता है कि दो ही कैंडल्स, मदर कैंडल ही आप मान लो तो वही कितनी स्ट्रांग हो जाती है, लेकिन जितना बंचेस होते हैं उतना ही ज़्यादा, उतनी ही वो स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशंस बनती है। तो ये दो पार्ट होते हैं। आई होप कि समझ में आया होगा। फर्स्ट तो फर्स्ट हो गया अपना प्री डिफाइंड एरिया, जैसे ब्रेकआउट हुआ ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया। यहाँ पर ये भी same pre defined area, but यहाँ पर जैसे प्राइस बाहर की तरफ निकला, हम लोगों ने यहाँ पर कुछ एक पर्टिकुलर फॉर्मेशन के बनने का वेट किया, जिसको कि बोलते हैं एंट्री के कंफर्मेशंस। एक तरीका हो गया ब्रेकआउट पर ट्रेड एग्जीक्यूशन, एक हो गया ब्रेकआउट के बाद में फॉर्मेशंस को, फॉर्मेशंस के बनने देने का वेट करना, उसके बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करने। तो ये ज्यादा स्ट्रांग होता है, ये ज्यादा स्ट्रांग होता है। अब इसको भी आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। देखिए दो पार्ट इन द सेंस कि एक तो हो गया आपका मैनेजमेंट, मैनेजमेंट के तौर पर, और जो दूसरा हो गया वो आपका प्राइस एक्शन या फिर आपका कंफर्मेशंस को लेकर के। इनमें क्या फर्क है? मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग हम मैनेजमेंट को इसलिए ज़्यादा स्ट्रांग बोल रहे हैं क्योंकि ऐसा माना जाता है आप टेक्निकली गलत हो जाओ चल जाएगा, आपने दो कैंडल्स के बनने की जगह आपने एक ही कैंडल्स पर काम कर लिया, चार कैंडल्स के बनने की जगह आपने छह कैंडल्स के बनने का वेट कर लिया, टेक्निकली हो गया, ठीक है। आप मूविंग एवरेज यूज़ करते हो, मूविंग एवरेज को यूज़ करके ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो, इस टाइप की ट्रेडर हो, टूल्स का यूज़ कर रहे हो, ठीक है, आपने गलत टूल का यूज़ कर लिया, इंडिकेटर को सही तरह से आपने कैलकुलेट नहीं किया, ये टेक्निकल फॉल्ट्स में आता है। लेकिन ये सारी चीजें सही है और मैनेजमेंट आपका बिगड़ गया तो आप चाहें जितना अच्छा कैलकुलेशन कर लो, आप जाओगे लो। टेक्निकली इस जगह पर क्या होगा कि आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर लोगे, बट मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग इस जगह पर जब आप आओगे, फॉर्मेशन के बनने देने का जब आप वेट करोगे, तो कई बार होता है कि आप ट्रेड एग्जीक्यूट ना कर पाओ और ट्रेड आपके हाथ से निकल जाए, क्योंकि हम क्या करें, हम तो फॉर्मेशन के बनने देने का वेट कर रहे हैं। यहाँ पर हो सकता है फॉर्मेशन ही ना बने, प्राइस हमारा सीधे ऊपर निकल जाए।
तो इस केस में जो एक एग्रेसिव एंट्री लेकर के आप काम करते हो ना, एग्रेसिव एंट्री के साथ में हो सकता है यहाँ पर आपको ट्रेड मिलो और अच्छा खासा प्रॉफिट निकालो, बट मैनेजमेंट नहीं बन पाएगा आपका। आप चाहो कि आपका रिस्क हम अगर शुरुआत में जो निर्धारित कर दे रहे हैं थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क है, तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर आप थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क ले ही लो। हो सकता है पंद्रह सौ का रिस्क हो सकता है, पाँच सौ का भी रिस्क हो सकता है, हज़ार का नहीं हो पाएगा। बट ये वाला जो मेथड होता है ना, इसमें हज़ार रुपये का ही रिस्क, इस वजह से हम मैनेजमेंट को प्राइमरी रखते हैं, ये सुप्रीम है। ये जो Technique होती है ना, ये स्ट्रांग होती है। ट्रेड्स कम मिलेंगे लेकिन मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग मिलेंगे, आप लॉस में नहीं जाओगे। ट्रेड्स पर ट्रेड्स मिलेंगे लेकिन मैनेजमेंट आप करना मुश्किल, बहुत एक्सपीरियंस्ड हो, कैलकुलेशंस बिल्कुल आपकी जुबान पर है। इसमें भी हमें बार्गेनिंग करनी होती है, प्राइस थोड़ा सा ऊपर निकल गया तो कुछ क्वांटिटीज यहाँ पर डाल दो, प्राइस वापस से नीचे आए तो कुछ यहाँ पर, बाकी की यहाँ पर। ये कैलकुलेशंस में आता है कि थाउजेंड रुपीज़ का ही रिस्क हम लेंगे, बाकी की हमारी इसके अंदर की टेक्निक्स हैं। तो ये दो तरह के, फिलहाल ये तो आगे की चीज़ें हो गई। तो ये दो तरह से हम लोग ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं, क्लियर है ना। एक तरीका हो गया किसी भी फॉर्मेशन को बनने का वेट नहीं करना है, जैसे प्राइस ने ब्रेकआउट दिखा दिया हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। यहाँ पर हम प्राइस के बन जो फॉर्मेशन उसके बनने का वेट कर रहे हैं, फॉर्मेशन बन रही है तो हम ट्रेड। ये तो हो गया लोअर टाइम फ्रेम पर जो हम फॉर्मेशन। अब आ जाते हैं वापस से Falling Rose पर। Falling Rose में बेसिकली हम लोग तीन वॉल्यूम्स का यूज करते हैं, ये पहले भी हम बता चुके हैं और अभी फिर से आप देख लो होता क्या है इसमें। Basically we will use three volume bars, जिसमें तीनों कलर, जो तीनों कैंडल्स होती है ना, उनके कलर जो होंगे सेम होंगे, तीनों कलर सेम होंगे। अगर रेड है तो रेड और ग्रीन है तो ग्रीन। और जो तीनों वॉल्यूम्स होंगी वो एक दूसरे से कम होती है, मतलब फर्स्ट वॉल्यूम नॉर्मल। अब देखिए अगर हम लोग इसको ड्रॉ कर देते हैं तो कैसी फॉर्म, कैसा फॉर्मेट बनेगा एक one normal volume, second volume less than first volume, third volume less than second volume, और इसमें तीन ही वॉल्यूम का यूज होगा। कौन से फॉर्मेट्स को लेना है और कौन से फॉर्मेट्स को नहीं लेना है, इस पर भी कंफ्यूजन आपको हो सकता है। तो देखिए इसको समझ लीजिएगा, क्योंकि इस पर बहुत हो सकता है कंफ्यूजन हो आपको, आपको ब्रेक हो जाओ। जैसे कि फर्स्ट ये जो तीन कैंडल बन गई, हमें प्रॉपर इतनी ही कैंडल चाहिए और गिरते हुए क्रम में चाहिए। अगर यहीं पर आपको चार कैंडल्स दिख रहे हैं तो मतलब कि ये वैलिड नहीं है, क्योंकि हमें तीन जगह पर चार कैंडल्स बन गई, नहीं लेंगे हम। यहाँ पर देखिए एक सेम कलर की अगर कैंडल बन रही है तो वो जो थर्ड वाली कैंडल बन रही है उससे ज़्यादा होनी चाहिए। अगर इससे कम है और सेम कलर की कैंडल बन रही है तो फिर हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे। हाँ, अगर सेम कलर है और थर्ड वाली कैंडल से ज़्यादा तो हम कंसिडर कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर फिर हमें गिरते हुए क्रम में एक ही कलर की तीन कैंडल्स दिख रही हैं।
ठीक, अब अगर यहाँ पर कलर चेंज होता है, अगर कलर चेंज हो गया और ब्लैक की जगह हमको एक पॉजिटिव कैंडल दिख रही है, तो वो पॉजिटिव कैंडल चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो चलेगी। कलर चेंज है तो कैसी भी कैंडल हो चलेगी, लेकिन अगर सेम कलर है तो थर्ड कैंडल से वॉल्यूम ज़्यादा ही होनी चाहिए हमारी। ठीक है, ये तो एक कैंडल बाद हो गया। अब पीछे, पीछे में भी सेम चीज़, अगर ब्लैक कैंडल हमारी फॉर्म हो रही है तो ब्लैक कैंडल हमारी फर्स्ट कैंडल से कम ही होनी चाहिए। अगर फर्स्ट कैंडल से ज़्यादा हो गई, फर्स्ट से ज़्यादा हो गई तो फिर हम वैलिड नहीं माने, क्योंकि फिर यहाँ पर वही हो गया ना कि चार कैंडल्स बन गए। और सेम चीज़ हम अपोजिट कलर में लेकर के चलेंगे, ये नेगेटिव अगर पॉजिटिव कैंडल्स बने तो वो चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो हम उसको कंसिडर कर लेंगे, है ना, उसको मानते हुए चलेंगे। तो इस तरह से ये तीन कैंडल्स निकल गई। अब ये हो गया Falling Rose patterns. Falling Rose का हमारा जो काम होता है, Falling Rose का हम जो काम करते हैं हायर टाइम फ्रेम पर लेवल आइडेंटिफाई करने के लिए Falling Rose का यूज किया जाता है। कैसे होगा? जैसे ही हम लोग देख लेते हैं वॉल्यूम्स में हमें ये तीन कैंडल्स दिख रही हैं जिनकी वॉल्यूम्स लोज के अकॉर्डिंग बनी हुई है, फॉलिंग पैटर्न बना हुआ है। हम लोग उस जो फर्स्ट वाली कैंडल है इसका हाईएस्ट हाई और लोवेस्ट लो, हाईएस्ट हाई या फिर लोवेस्ट लो, ये हम मार्क कर लेते हैं। इसमें आपका जो हाई है ये सेंट्रल वाली कैंडल का भी हो सकता है और थर्ड वाली कैंडल का भी हो सकता है, किसी भी कैंडल का हो सकता है। हो सकता है जो आप हाई देख रहे हो एक ही कैंडल आपका हाई और लो बना दे और दो कैंडल्स उसमें बेबी कैंडल फॉर्म कर दे, मतलब मास्क कर ले। फर्स्ट वाली कैंडल जो है वो बाकी की सारी कैंडल्स को मास्क कर ले। तो यहाँ पर पूरी फॉर्मेशन का जो भी हाईएस्ट हाई होता है और जो भी लोवेस्ट लो होता है हम उसको मार्क करते हैं। और सेम चीज़ यहाँ पर भी होगी। ये अगर बुलिश आप वॉल्यूम देख रहे हो तो बेशक इसमें प्राइस आपको अप साइड में ही दिखेगा, मतलब पॉजिटिव कैंडल से दिखेंगे, अप साइड में भले ही ना दिखे लेकिन पॉजिटिव कैंडल्स दिखेंगे। तो यहाँ पर जो लोवेस्ट लो होगा हम वो मार्क कर लेते हैं और जो हाईएस्ट हाई होता है हम वो मार्क कर लेते हैं। ये जो पैटर्न है इसके अकॉर्डिंग हमें क्या मिलता है, हायर टाइम फ्रेम पर एक एरिया मिल जाता है जिसको कि हम लोग ऐसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये वाला जो पैटर्न हमारा फॉर्म हो रहा है, समझ में आ रहा है? आप जब Falling Rose को इस तरह से मार्किंग करोगे, इसकी जैसे मार्किंग कर लोगे हायर टाइम फ्रेम पर और वापस से लोअर टाइम फ्रेम पर आओगे तो आपको कुछ इस तरह के प्राइस एक्शंस दिखेंगे, जो भी लेवल आप ड्रॉ करोगे, मतलब कि प्राइस वहां पर रिजेक्ट हो रहा है, रिजेक्शन ले रहा है या फिर सपोर्ट लेता हुआ दिखेगा। अच्छा, कई बार होगा कि ये जो फॉर्मेशन है ये आपको ट्रैप भी कर लेगी। आप तो सोचोगे कि हमने फॉलिंग, फॉलिंग पैटर्न के अकॉर्डिंग अपने लेवल्स ड्रॉ किए हैं, लेकिन एक्चुअली वहां पर लेवल आइडेंटिफाई आप नहीं कर पाओगे। प्राइस हो सकता है एक बार या दो ही बार टच हो, बाद में फिर वो अपने रास्ते निकल जाए, फिर हम उसको मानते नहीं है।
कोई भी लेवल जिसको कि हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, हम अगर ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं तो एक ऐसा लेवल निकालते हैं जिस पर कि हमें कुछ रिस्क लेना होता है और फ्यूचर के लिए हम ये डिसाइड करते हैं कि प्राइस आने वाले समय में इस एक जगह से ट्रेड एग्जीक्यूट करेगा या इस एक जगह से इसकी दिशा निर्धारित हो सकती है। तो ये जो दिशा निर्धारित करोगे आप किसी भी एक लेवल से, क्या पास्ट में इसी लेवल को मार्केट ने रिस्पेक्ट किया है या नहीं किया है, ये देखने वाली बात होती है। अगर पास्ट में किया है तो most probably chances are very high कि सेम लेवल से प्राइस आपका आने वाले समय में भी अप या डाउन का मूव दिखा सकता है, हम लोग इसके ऊपर रिस्क ले सकते हैं। फिर से हमारा ये पॉइंट, ये जो पैटर्न है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पैटर्न्स के अकॉर्डिंग या पैटर्न्स का यूज करके हम लोग किस जगह पर पहुंचना चाह रहे हैं, किस तरह के एरियाज या लेवल्स को निकालना चाह रहे हैं, कहां पर ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हैं, वो जगह हमारी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, है ना। उसको बहुत सही से समझने की जरूरत है क्योंकि पूरी मार्केट इसी पर चलती है। हम लोग मान लीजिए कोई आप इंडिकेटर यूज कर रहे हो, कुछ भी किसी भी तरह से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आप स्कैल्पर हो, आपकी कोई भी हो, आप ऑप्शन करो, आप निफ्टी करो, आप बैंक निफ्टी करो, आप स्टॉक्स करो, आप करेंसी करो, कुछ भी करो, कोई भी एक ट्रेडर को एक चीज की जरूरत हमेशा पड़ती है जिसको कि POA, पॉइंट ऑफ एक्शन बोलो या फिर आप बोल सकते हो पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट, एक एरिया जहां से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करें वो पॉइंट। ऐसा तो नहीं कि कहीं से भी हम लेवल ड्रॉ करते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तब तो मजा नहीं आएगा ना, कहीं से भी हमने लेवल ड्रॉ कर दिया, हमने इतनी सी जगह में इतनी सी चार्ट्स में हमने आपको तीन चीज़ें बताई। एक तो एंट्रीज के लिए हमने आपको दो दो तरीके बताए जिस तरह से एंट्रीज एग्जीक्यूट की जाती हैं। एक तो जैसे ब्रेकआउट हो जाए हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर दें, दूसरा ब्रेकआउट के बाद में हम अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेते हैं। अभी ये एंट्री के कंफर्मेशंस की फॉर्मेशन कौन कौन सी थी आगे के टाइम में हम आपको बताएंगे, एक साथ ये सारी चीज़ें नहीं बताएंगे। ब्रेकआउट पर हम लोग ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करेंगे ये भी आगे की क्लासेस में ही हम आपको बताएंगे, है ना। बट अभी एक चीज़ देखना कि पॉइंट ऑफ एक्शन हम लोग कैसे निकाल रहे हैं ना, वो एरिया जहां से आप लोगों को एक एंट्री देखनी है, करनी कैसी है नहीं, एंट्री देखनी कैसी है, कैसे हम लोग डिफाइन करेंगे किस जगह से हम लोगों को ट्रेड एग्जीक्यूट करना है उसको देखेंगे। बाकी भी इसमें बहुत सारी चीजें आएंगी, आपका स्टॉक सिलेक्शन आएगा, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन आएगा, प्राइजेस के रीडिंग्स आएंगे, लोअर टाइम फ्रेम की फॉर्मेशंस हैं, काफ़ी सारी फॉर्मेशंस है वो फॉर्मेशंस आएंगे, हायर टाइम फ्रेम के फॉर्मेशंस आएंगे। इसके बाद में हम आपसे रीडिंग करवाएंगे, रीडिंग करवाने के बाद में फिर ट्रेड ट्रेड एग्जीक्यूशन होगा, मनी मैनेजमेंट होगा। ये सारी चीज़ें पता है क्यों बता रहे हैं ना, क्योंकि ऐसा ना हो मंडे से फिर आप लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करने लग जाओ कि अरे वो आप तो समझ में आ गया ना, मंडे से ट्रेड एग्जीक्यूट करने लग जाएंगे, फिर कॉन्फिडेंस छोड़ो, आप ओवर कॉन्फिडेंट में आकर के ट्रेड एग्जीक्यूट करने लग गए।
अभी बहुत सारी चीज़ें हैं। अब ये तीन पैटर्न्स हमने आपको बता दिए, तीन कैंडल्स बना बता दिए हैं। अब इन तीन कैंडल्स के बन जाने के बाद में फोर्थ कैंडल किस कलर की बनेगी ना, ये भी हम लोग डिसाइड कर सकते हैं। मतलब प्रोबेबिलिटीज क्या होंगी, हर बार सही नहीं होता। हम बोलेंगे रेड तो हो सकता है ग्रीन बन जाए, हम बोलेंगे ग्रीन तो हो सकता है रेड बन जाए, लेकिन लास्ट वीक हमने आपको चार ट्रेड दिए ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, जिस कलर की कैंडल बोली उसी कलर की कैंडल फॉर्म हुई। तो प्रोबेबिलिटीज क्या होंगी, तो अभी ये सारी चीज़ें जो धीरे धीरे करके हम लोग देखेंगे। अभी हमने इतने पॉइंट्स आपको बताए, लेकिन फोकस करने वाली चीज़ सिर्फ ये देखना कि आपको एंट्रीज के लिए किस तरह से हेल्प मिल सकती है, है ना। ये पॉइंट्स थोड़े से इंपॉर्टेंट हो गए। अभी चार्ट्स के ऊपर चलेंगे और चार्ट के ऊपर कुछ कुछ एग्जाम्पल हम आपको दिखाएंगे, उन एग्जाम्पल्स का क्या, कैसे क्या यूज होगा। उससे पहले एक चीज़ अभी और देखो आप, एक पॉइंट हम और बताते हैं आपको, इसका एग्जाम्पल नहीं देंगे, इसको आप खुद अपने चार्ट्स पर निकालना, ठीक है। खुद चार्ट्स पर निकालो, उसके चार्ट निकाल के हमें शेयर करना। आप लोगों ने कई बार सुना होगा डबल टॉप, या फिर सबसे पहली चीज़ डबल टॉप या ट्रिपल टॉप का यूज़ हम नहीं करते। हाँ, ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, वहाँ पर हम देख नहीं रहे, लेकिन बन रहा होगा तो हम उसको देख लेते हैं, समझ में आ जाता है कि अच्छा ये डबल टॉप है ट्रिपल टॉप है। लेकिन ऐसा नहीं कि हम डबल टॉप देख करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, ऐसा हमें नहीं, हमें इतना कुछ बिलीव नहीं डबल टॉप और ट्रिपल टॉप पे। ये सब फॉर्मेशन ऐसी होती है कि बन जाने के बाद में बहुत अच्छे से समझ में आता है, यहाँ पर डबल बना है या ट्रिपल बना है या फोर बना है या ये बना है या वो बना है। तो ऐसी किसी भी फॉर्मेशंस पर हमें बिलीव नहीं है कि जो बन जाने के बाद बहुत अच्छे से चल जाती हो। लेकिन डबल टॉप को देखने का एक ये भी तरीका होता है डबल टॉप्स को देखने का कि किस तरह के डबल टॉप्स को हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, कौन सा डबल टॉप ज़्यादा पावरफुल होता है। यूं ही नहीं कि कहीं पर भी हमें बस दो बार ये इस तरह के प्राइस एक्शंस देखे, एक दो, देखिए बेसिक होता यही है ना, यही प्राइस एक्शन ही हम लोग देखते हैं, इसके अलावा और कोई प्राइस एक्शन नहीं, तो यही डबल बॉटम है, इसको आप अपोजिट कर दो, ये डबल टॉप बन जाता है। एक चीज़ याद रखो, कोई भी पैटर्न उतना ही अच्छा काम करता है जितना अच्छा वो ट्रैप करता है, समझ रहे हैं? उतना ही कोई भी फॉर्मेशन उतनी ज़्यादा स्ट्रांग होगी जितनी ज़्यादा वो लोगों को ट्रैप करेगी। जितनी, जितना ज़्यादा ट्रैप होता है उतनी ज़्यादा लिक्विडिटी होती है, और जितनी ज़्यादा लिक्विडिटी होगी उतना बड़ा मूव आएगा, और वो मूव ही निर्धारित करता है कि वो फॉर्मेशन कितनी स्ट्रांग थी या कितनी वीक थी। जो फॉर्मेशन आपको ज़्यादा दिखेगी वो सबसे कमज़ोर होगी, जो फॉर्मेशन आपको सबसे कम दिखेगी वो स्ट्रांग होगी। ये रिटेल ट्रेडर, ये छोटा मोटा ट्रेडर ये सब बातें देखता नहीं, सोचता नहीं, उसके पास इतना टाइम ही नहीं होता, बेचारा इतना पढ़ा लिखा ही नहीं होता कि इन सब बातों को सोचे समझे।
और आपको कोई भी कोई भी इन सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कस करता हुआ नहीं दिखाई पड़ेगा, नहीं दिखाई पड़ेगा। दिमाग लगता है इसमें, टाइम लगता है। सम, अगर हम आपकी बातें समझा रहे हैं ना तो हो सकता है मेरे पास बीस क्वेश्चन है, उस बीस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए अगर हम पाँच मिनट भी आपको देंगे ना तो करीब दो तीन घंटे की क्लास हो जाएगी। इतना टाइम नहीं है किसी के पास। तो ये सारी चीज़ों को डिस्कस ही नहीं करेगा। और करे भी क्यों? आप लोगों को इसके बारे में मालूम नहीं, हम आपको कोई चीज़ बताएंगे तो तो उसके ऊपर आपके कंफ्यूजन्स निकलेंगे ना, बताएंगे नहीं हम, बैठे रहो आप। आपको क्या आता है, क्या अभी तक आपने देखा? किसी भी क्या, कहीं पर भी आप क्वेश्चन आंसर करो, क्या करोगे? सर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, मेरा स्टॉप लॉस चला जाता है। ये तो बच्चों वाला सवाल हो गया, वो तो जाता ही है। रीजंस क्या है उसके पीछे के? जब आप प्राइस एक्शन पर काम करोगे, पढ़ोगे, समझोगे, लिक्विडिटी को देखोगे, बुक्स पढ़ोगे, लोगों की जो सक्सेसफुल ट्रेडर है उनकी मेंटेलिटी को पहचानोगे, है ना, लॉस मेक लॉस मेकिंग अगर आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो तो क्या उसमें रीजन रहे हैं। कुछ ट्रेड आप हमेशा तो लॉस में नहीं रहते हो ना, प्रॉफिट में भी जाते हो। दोनों ट्रेड्स में आपने कभी आज तक जनरल बनाया कि इस ट्रेड में हमने लॉस कर दिया, इसमें प्रॉफिट कर दिया, दोनों में फर्क क्या है, ये फर्क निकाले। इतना टाइम ही नहीं है आपके पास, टाइम तो छोड़िए, आपको मन ही नहीं करता है ये सब भी हम करें। नहीं, कहीं कोई प्रॉफिट कर रहा है, बड़ा बहुत बड़ा मैजिशियन होगा कोई, बहुत अच्छे से आराम से प्रॉफिट करें, चलो उसे पूछ लेते हैं कैसे क्या कर रहा है, है ना। ये सारी चीज़ होती है। हम ये डिस्कस ही सिर्फ इसलिए करें कि इस तरफ भी, इस दिशा में भी सोचो, सोचो थोड़ा सा। अब जो बात अभी हमने बताई कि जितना फेल होगा, अब मान लीजिए कि एक इस तरह का पैटर्न है, प्राइस आपका अप में जा रहा है, लगातार अप में जा रहा है, तो यहां से हम लोग क्या करते हैं ना, एक ट्रेंड ड्रॉ कर देते हैं, एक ट्रेंड लाइन। ये हम क्या बता रहे हैं आपको, डबल टॉप और डबल बॉटम के बारे में, कैसे डबल टॉप और डबल बॉटम का अच्छे से यूज होगा। वापस से प्राइस नीचे आया, फिर से ऊपर चला गया और फिर से नीचे आया, है ना, ये हो गया, ये ब्रेकआउट हो गया। अब जो एक नया ट्रेडर है वो सोचता है अरे वाह कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी, चलो ट्रेड मार दो, प्राइस तो नीचे आ गया। वो बहुत कम ही ट्रेडर्स होंगे जो इस जगह पर ट्रेड एग्जीक्यूट करें। बेचारा कोई यहाँ कर देता है, कोई यहाँ कर देता है, एग्जीक्यूशन के बाद लगता है अरे हमने तो ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, <laughs> वापस वापस से प्राइस आपका ऊपर चला गया, अब क्या करें, लॉस हो गया, लॉस हो गया, है ना। वाप फिर जैसे आप यहाँ पर जाओगे, प्राइस क्या करें, आप निकले क्योंकि यहाँ पर आपने शॉर्ट किया था, आप निकले, जैसे ही आप निकले क्योंकि आप लॉस में निकले, वापस से प्राइस आपका नीचे आ जाएगा। मन करेगा चलो फिर से शॉर्ट कर देते हैं, ये तो नीचे आ रहा है ना, और ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट उड़ जाएगा मेरा, फिर से हम शॉर्ट मार देते हैं। आप जैसे ही निकलोगे, जैसे ही आप एंट्री लोगे, वापस से प्राइस आपका ऊपर चला जाएगा। करो आप ट्रेड एग्जीक्यूट, कितना करोगे, फिर से ऊपर गया, वापस से प्राइस नीचे आपका। अब आप ट्रेड ही एग्जीक्यूट नहीं करोगे, दो बार एसएल दे चुके हो, अब नहीं करोगे, नहीं करोगे स्टॉक वापस से नीचे चलाएगा। अब वो उसी दिशा में जाएगा काम करने के लिए जिस दिशा में आपने सोच रखा था।
तो ये जो टॉप्स और बॉटम बनते हैं ना, कोई भी एक पैटर्न आपका फेल होता है और फेल हो जाने के बाद में कभी भी आपको डबल टॉप या डबल बॉटम दिख रहा है, आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, आपका वो ट्रेड स्टॉप लॉस नहीं लेगा। इस चीज़ को खुद देखना चार्ट्स के ऊपर, खुद देखना। जितना आसान हम ड्राइंग से बता रहे हैं ना, एक्चुअली ये पैटर्न उतना ही ईजी है, इसमें कुछ मुश्किल नहीं होती। लेकिन एक बस एहतियात इसके अंदर रखने का ये होता है कि आप ट्रेड्स को कभी भी अपने ड्रॉ किए हुए लेवल से दूर नहीं करोगे। जो लास्ट सपोर्ट मार्केट ब्रेक करती है, एक तो ये रेजिस्टेंस पॉइंट हो जाता है, है ना, और ये एक सपोर्ट एरिया हो जाता है, ये वाला पॉइंट। तो कभी भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो तो सबसे लास्ट सपोर्ट जो मार्केट ब्रेक करती है ना, उसके पास से ही ट्रेड एग्जीक्यूट करना और इसका जस्ट अपोजिट कर देना, आपको डबल बॉटम मिल जाएगा और ये तो डबल टॉप है। ट्रेड एग्जीक्यूट करना ना, इस पूरी रेंज से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, यहाँ से इस जगह से ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा फिर किस तरह से डबल टॉप डबल बॉटम काम करते हैं। कल से जब मार्केट ओपन हो जाए ना, तो लाइव मार्केट में अगर हमें कुछ फॉर्मेशन, कल तो फिलहाल हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे क्योंकि कल हम डेस्क पर नहीं रहेंगे, ऑफ रहेगा हमारा। हाँ, चलते फिरते अगर हमें कोई ट्रेड मिल गया तो हम कर देंगे और फिर हम ग्रुप में अपडेट कर देंगे उसको। फिलहाल हो सकता है ट्रेड नहीं कर पाएंगे क्योंकि फिर हम सफ़र में रहेंगे, लेकिन कल लाइव मार्केट में आपको फॉर्मेशन दिखती है ना, तो उसको ज़रूर ड्रॉ करना। अभी चलिए चार्ट पर चलते हैं, जो ये वाला पैटर्न है अपना Falling Rose और एंट्री वाला, इसको देखते हैं। बाकी ये आप लोग हमें खुद मार्क करके भेजो। प्री डिफाइंड एरिया यूज करने के लिए हमें कौन सा पॉइंट निकालना होगा? Falling rose patterns. Falling rose patterns को कैसे देखते हैं? जैसे पहले या एक रनिंग चार्ट ले लेते हैं ना, रनिंग में आप क्या लोगे, O P U S D T ले लें, I N J four hour में कर लेते हैं इसको। कहीं पर फॉलिंग दिख रहा है, दिख जाए एम के में, हाँ ये देख लेते हैं। चलिए यहाँ पर सबसे लेटेस्ट फॉर्मेशंस कहाँ पर बनी है, ये वाली देख रहे हैं। अब ये ग्रीन कैंडल चाहे बड़ी हो चाहे छोटी हो चल जाएगी, लेकिन इसके पहले अगर रेड कैंडल बनी है और वो फर्स्ट कैंडल से बड़ी है तो फिर हम नहीं लेंगे, फिर हम छोड़ देंगे उसको, इग्नोर कर देंगे। अब एक दो तीन, ये तीन जो कैंडल्स बनी, आप इसका लो मार्क करोगे और इसका हाई मार्क करोगे। समझ गए ना? price action याद रखना, जो भी हमने बताया, कहीं आप इस चैप्टर में Falling Rose में ट्रैप ना हो जाओ। ये चीज़ बहुत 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 ज़्यादा ध्यान लगा करके काम करने वाली है। फिर से देखिए उसको, एक ये पैटर्न बना, ये प्राइस एक्शन आपको फाइंड करना है। जितना अच्छी तरह से आप इस तरह के प्राइस एक्शंस फाइंड करोगे ना, उतना ही अच्छा आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाओगे। अभी जो हम आपको प्रैक्टिस कराएंगे शुरुआत में, बस इन प्राइस एक्शंस को फाइंड करने की प्रैक्टिस कराएंगे, ना एंट्री करवाएंगे, ना उसके ऊपर हम आपको कुछ नहीं होगा, ना सपोर्ट ड्रॉ करना बताएंगे, ना रेजिस्टेंस ड्रॉ करना बताएंगे, सिर्फ आप एक सही प्लेस निकालो, एक सही प्लेस फाइंड करो। बाकी के चैप्टर्स जो हमने आप लोगों को दे रखे हैं, जीमेल किए हैं, कुछ लोगों के पास है, कुछ मतलब अभी हम बता दें वरना इसमें भी आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। दस जून, दस जून पर, दस जून के बैच में जितने भी लोग हैं उनको, उनके पास कोई मेल नहीं गया है, तो आप लोगों को थोड़े दिन के बाद हम मेल सेंड करेंगे। बाकी ट्वेंटी मई के बैच में जितने भी लोग हैं सबको मेल जा चुका है, है ना। तो ट्वेंटी मई के जितने भी लोग हैं, आप लोग वो तो काम करो कि साथ ही साथ इसकी प्रैक्टिस भी करना। और दस जून वाले जितने भी अपने ग्रुप में लोग हैं वो सारे लोग तो इसको देखेंगे देखेंगे, है ना, उनके पास कोई मेल वगैरह नहीं गया। अभी, अभी टाइम है आप लोगों में, हो सकता है नेक्स्ट या नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक हम मेल आप लोगों को सेंड करेंगे। उससे पहले ये प्राइस एक्शन हैं जो प्रैक्टिस हम करा रहे हैं, ये आपको करनी पड़ेगी, देखना होगा इसको, ठीक है ना। तो Falling Rose से आपको इस तरह के पैटर्न्स, पैटर्न्स निकालने हैं। ओके, अब देखिए जैसे यहाँ पर हम लोगों ने मार्किंग कर ली थी, अब पास्ट में आपके एरिया पर कितनी अच्छी तरह से प्राइस ने रिस्पेक्ट किया है, इसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि आने वाले पीरियड में यहीं पर मार्केट आपका मूवमेंट दिखा सकती है। अब जैसे फोर आवर हो गया, अब हम वापस से चलेंगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। ये कैंडल आपकी पाँच बजकर तीस मिनट पर बनके कंप्लीट हो गई है, पाँच ए, नौ तीस पर, नौ तीस पर बनके कंप्लीट हो गई है ये वाली कैंडल आपकी। तो अभी आप चलो वापस से फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर और नाइन थर्टी पर इसको देखिए, थोड़ा सा बफर देकर के एक लाइन और डाल देंगे हम लोग। हाँ, ये कर दिया, दो लाइन रख दिया करिए, थोड़ा सा बफर दे करके नहीं रख दिया करिए। अब नौ तीस के बाद देखिए क्या हो रहा है। नौ तीस पर कौन सी कैंडल बनी है, ये वाली। देखिए जो भी हम लोगों ने फॉर्मेशन ड्रॉ की ना, उसके बहुत पहले यहाँ ये, ये बन चुका, ये फॉर्मेट्स बन चुके। अब देखिए यहाँ पर हुआ क्या है, एक दो तीन, दिख रहा है ना, यही चीज़ आप लोगों को निकालनी है। फोर आवर के टाइम फ्रेम पर हम लोगों ने उसका यूज़ किया, फॉर्मेशन का यूज़ किया और हमें ये जगह मिल गई। इस जगह पर आकर के हमने देख लिया, सिर्फ लेवल ड्रॉ कर लेने भर से काम नहीं चलेगा, जो हमने लेवल ड्रॉ किया है वहाँ पर प्राइस ने मूवमेंट कैसी दिखाई है, बेसिक चीज़ यही है बस। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि प्री डिफाइंड एरिया पर बहुत अच्छी तरह से मूवमेंट हुए हैं, है ना, रेजिस्टेंस लिया गया है। अब जैसे ही प्राइस आपका इस एरिया को ब्रेक करेगा ना, आप लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, इतना अच्छा, इतना प्यारा मूव मिलेगा ना, मज़ा आ जाएगा काम करने में। लगेगा कि हाँ कुछ कुछ जो आपकी प्रैक्टिस है ना, प्रैक्टिस करने में एक, एक तरह से, एक तरह की स्मूथनेस आएगी, कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा। सिर्फ ये नहीं कि बस लेवल ड्रॉ करके बैठ कर देख रहे हैं।
एक व्यू मिलेगा, एक पॉइंट ऑफ व्यू मिलेगा चेंज के लिए। देखो कुछ तो हम लोग नहीं कर रहे हैं ना, ना कोई इंडिकेटर लग रहा है, ना कहीं किसी किसी तरह का हम लोग थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर का यूज़ कर रहे हैं, ना कोई टूल यूज़ कर रहे हैं। अब यही सिस्टम उठा करके आप किसी स्टॉक पर लगा दो, यही सिस्टम उठा करके आप निफ्टी पर लगाओ, बैंक निफ्टी पर लगाओ, कहीं पर भी लगाओ, है ना। हमें मतलब नहीं आप कहीं किसी भी फॉर्मेट्स पर जाकर के लगा दो, लेकिन हमारा कंसर्न इतना है कि बिना नुकसान के लॉस, बिना नुकसान के, बिना लॉस के बस सीख जाओ अच्छी तरह से। आपको लग रहा है कि आप ऑप्शन में जाकर बहुत अच्छे से सीखोगे तो सीखो जाके जाओ, लेकिन अगर लॉस किए तो फिर फिर कोई फायदा नहीं है। पैसा अपने पास बचा के रखो, है ना, बिना लॉस किए, बिना नुकसान किए, जितना अच्छी तरह से सके सीखो ना, सीखो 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 सीखो। एक टाइम ऐसा आएगा फिर आप खुद कब जा करके आप लोग बड़े सेगमेंट्स में काम करने को आपको खुद ही पता नहीं चलेगा। चलिए अब जैसे ये हो गया, एरिया में जैसे ही ब्रेकआउट हुआ, प्राइस का मूवमेंट देखिए कितना बड़ा मूवमेंट आया। आई थिंक ये करीब चार परसेंट से बड़ा का मूव होना चाहिए, छः परसेंट का मूव है देखिए, दो ही कैंडल्स में इतना बड़ा मूव हो गया। अब यहीं पर क्या होगा ना, कुछ फॉर्मेशंस मिल जाती हैं हम लोगों को। अब जैसे कि यहाँ पर अब देखना मार्केट नीचे ही जाएगी, और पता है कितनी, इस जगह से लेकर के यहाँ तक। क्लास खत्म हो जाने के बाद, क्लास खत्म हो जाने के बाद भी आप M K R U S D T का ये चार्ट देखोगे देखोगे और देख लेना प्राइस सेवन डबल जीरो से ऊपर घूमेगा नहीं। हाँ, ये वाली जो कैंडल आपकी बन रही है ना, यहाँ पर हो सकता है उसको सपोर्ट मिल जाए थोड़ा सा, ये वाली, ये जो कैंडल है ये वाली, हम्म, ये वाला पॉइंट, यहाँ पर इसको हो सकता है सपोर्ट मिल जाए। लेकिन अगर इसको तोड़ दिया तो प्राइस फिर आपका सेवन हंड्रेड पर आ जाएगा, सीधे सेवन हंड्रेड पर आएगा। अभी इन सब उसमें ना पढ़ो कि सेल हो जाएगा, बाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नहीं जाने दो। अभी जिस चीज़ के ऊपर हम प्रैक्टिस करने को आपको बोल रहे हैं, सिर्फ उसके ऊपर आप प्रैक्टिस करोगे तो बहुत कमज़ोर हो आप लोग प्रैक्टिस करने में। लास्ट बैच हमने जिसको वन आवर टाइम फ्रेम की प्रैक्टिस करने के लिए दिया था ना, अब बहुत ख़राब रिजल्ट आप लोगों का रहा है, बहुत ख़राब। तो हमारा काम सिर्फ इतना कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके एग्जाम्पल हम आपको दे दें, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके एक्सप्लेन कर दें, किसी फॉर्मेशंस के बनने में कितना टाइम लग रहा है, उसको पढ़ने में, प्रैक्टिस करने में कितना बेनिफिट आपको होगा ना, ये सारी चीज़ हम समझा दें। बाकी कितना प्रैक्टिस आप अच्छे से करो वो आप जानो, आपका काम जाने। नहीं करोगे आप फिर हमसे आप कंप्लेन नहीं कर सकते इन फ्यूचर कि यार आपने जो बताया था हमने सब किया भी और फिर भी रिजल्ट हम नहीं निकाल पाए। यहाँ हम जो चीज़ें बता रहे हैं वो सब करने के बाद भी रिजल्ट्स, मतलब मेहनत लगती है उसमें, आप लोग नहीं करके सोच रहे हो कि हम बहुत अच्छा काम कर ले जाएंगे।
लेटे हो आराम से, बैठे हो, मस्ती काट। चलिए फिलहाल ये सब बात की बातें, फर्स्ट वीक है, जाने दीजिए उसको, बहुत ज़्यादा सीरियस मत लीजिए। बाकी जो भी हमने दिया काम करने के लिए उसको टाइम टू टाइम हमें सबमिट करो, मज़ा आता है ना, फिर पढ़ने में मज़ा आता है। रहमान, ये चार्ट देख लो क्या है, ये क्रिप्टो का चार्ट है, है ना, करेंसी वगैरह देख रहे हैं। बाकी स्टॉक्स पर जब आप आओगे तो आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर ही देखो, कोई भी स्टॉक देख लो, बालकृष्णा इंडस्ट्रीज है, उठा लो इसको। बालकृष्णा में आप जब करोगे काम तो आ जाओगे सीधे डे टाइम फ्रेम पर। कहाँ वीक लिया गया, day time frame, day time frame पर आओ, कुछ नहीं, वॉल्यूम्स भी जो आप देखोगे सिर्फ वॉल्यूम देखोगे, यहाँ पर नहीं बनी है, ज़्यादा दूर नहीं जाना है। ये क्या है, बंधन बैंक है, वॉल्यूम्स कहाँ पर फॉर्म हो रही हैं, यहाँ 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 यहाँ, कहीं नहीं, यहाँ पर बन रही देखिए, एक दो तीन ग्रीन कैंडल है, लेकिन फर्स्ट वाली कैंडल से कम है ग्रीन कैंडल। ये हटाओ, साइड ड्राइंग्स हमने रिमूव कर दी। ये क्या, वॉल्यूम भी हट गई। चलिए यहाँ पर देखिए चार कैंडल्स बन रही, ये वैलिड नहीं है, ये तीन ये है ना। अब हम लोग हाईएस्ट हाई और लोएस्ट लो मार्क कर लेंगे। आप देख लेना, बहुत ज़्यादा चांस है कि प्राइस आपको इसी जगह पर सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेते हुए दिख जाएगा। जो भी लोवेस्ट लो हो आप मार्क कर लो, जो भी लोवेस्ट लो पॉइंट हो। बाकी इसमें आगे बहुत सारी चीज़ें जो कि हम लोग इंक्लूड करेंगे और उसको समझेंगे और अच्छी तरह से करेंगे। सिर्फ इतना ही भर नहीं कि मार्क कर लिया बस काम हो गया ना, लेकिन ये पहला ये पहला स्टेप है। देख रहे हैं ना क्या हो रहा है, उस एक जगह पर क्या हो रहा है। बाकी जब माइन्यूट प्राइस एनालिसिस हम लोग करते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के, तो यहीं पर सिग्निफिकेंट कैंडल्स हमें मिलती हैं, इस जगह पर एग्जीक्यूशंस की मार्केट्स मिलती हैं। बहुत कुछ है इसमें जो हम लोग पढ़ सकते हैं, सीखेंगे आगे धीरे धीरे क्लास में, लेकिन वन बाई वन धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे। और कोई स्टॉक ले लो आप, ये बैंक निफ्टी है, ये चलो आप बैंक निफ्टी पर आ जाओ। बैंक निफ्टी पर ये पॉइंट आपका बन गया, एक दो तीन फॉलिंग पैटर्न्स बने। ये बन जाने के बाद में नेक्स्ट कैंडल आपको ग्रीन ही दिखेगी, बहुत बार आपको ग्रीन कैंडल दिखेगी। आप बैक टेस्ट कर लो उसका, मतलब बैक टेस्ट कर लीजिए इसका। देखिए तीन कैंडल्स बन रही, इसके बाद में क्या है, ग्रीन कैंडल। लेकिन कब कैसे लेवल्स किस तरह से ड्रॉ होंगे और ये ग्रीन कैंडल अगर हमें ट्रेड करनी है तो इसके सपोर्ट पॉइंट्स कौन कौन से बनेंगे ना, अभी इतनी सारी चीज़ें सीखने की हैं, इसलिए हम आपसे बोल रहे हैं कि ऐसा ना हो कि मंडे से या फिर ओवर एक्साइटमेंट में आकर के ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। छोटी छोटी बहुत सारी चीज़ें जो भी क्लियर करनी, तो अभी फर्स्ट स्टेप है जो हम आपको बता रहे हैं। तो एंट्रीज के जितने भी पॉइंट्स हैं, कोशिश ये करना कि जो भी स्विंग्स आपके बने, जो सपोर्ट्स आपके फॉर्म हो रहे हैं, इनके पास से आपको देखने हैं, और जो प्राइस एक्शन हमने बताए थे आपको, उसी प्राइस एक्शन का आपको वेट करना है।
क्लियर ना? और स्टॉक्स आप देख लो, एक दो तीन, नहीं, हम्म, ये भी नहीं, ये देखिए एक, एक दो तीन, और ये आपका हाई हो गया। ओके, यहाँ पर पॉइंट्स मिल रहे हैं एक, ये आपके ये एग्जीक्यूशन के पॉइंट्स मिल रहे हैं यहाँ पर। लोअर टाइम फ्रेम पर चले जाइए आप, चाहे एक पर जाओ और चाहे बाईस पर जाओ। ये क्या है? Twenty one June, okay twenty one और ट्वेंटी टू हुआ ना, एक तरफा मूव मिलता है। ठीक है, इस एक छोटी सी चीज़ की प्रैक्टिस आप करोगे और नेक्स्ट पूरे वीक इसी एक एक्सरसाइज की ही प्रैक्टिस होगी, इसके अलावा और कोई काम नहीं होगा, कोई काम नहीं होगा। कोई भी कंफ्यूजन होगा लेवल ड्रॉ को लेकर के, जो कि हंड्रेड एंड वन परसेंट होगा ही होगा। लाइव मार्केट में हमसे पूछोगे आप, सिर्फ ऐसा नहीं कि बस ये हो गया, ये देख लिया आपने आज की क्लास या आज का वीडियो आपने देख लिया, बस हो गया काम। इसके ऊपर आपको दो सौ तरह के कंफ्यूजन निकलेंगे जब आप प्रैक्टिस करने जाओगे, लेवल्स ड्रॉ करोगे। हाई मार्क करें, लो मार्क करें, तो एक ही कैंडल ने हाई और लो बना दी, इसमें हम क्या मार्किंग करें? वॉल्यूम्स में भी आपको देखना कंफ्यूजन होगी कि रेड बन रही है, ग्रीन बन रही है, लगातार दो तो सही लेकिन तीसरी के कलर चेंज हो गया, इतनी सारी प्रॉब्लम्स आएंगी। ठीक है, ये सारा काम कर रहा हूँ। कोई प्रॉब्लम आती कुछ होगा तो सीधे Whatsapp कर देना हमको, ये चार्ट हम देख रहे हैं, इसमें एनालिसिस सही है, फिर लेवल में ड्रॉ किया, क्या ये लेवल सही है या नहीं सही है, ये सही चीज़ें देख लेना। ठीक है, इतना सा काम करिए और बाकी फिर हम लोग सैटरडे को मिलते हैं वापस से। ठीक है, फिर गुड नाइट। और देवाशीष, देवाशीष बोलिए।
हेलो सर। सर सुन पा रहे हैं आप?
हाँ सुन रहे हैं, बताइए।
सर सर मैं तो बीस मई का बैच में हूँ। सर आपने जो वीडियो दिया था सर वो आप थोड़ा थोड़ा करके देखने के लिए बोला था, जैसे फर्स्ट वीक में जैसे तीन, सर वैसे वैसे देख रहा है। और सर सर जो फॉर्मेशन और वो सब सर आपको Whatsapp में भेजे थे, लेकिन सर आप सीन ही नहीं किया और सर रिप्लाई नहीं किया सर।
Whatsapp पर आपने भेजी थी?
हाँ सर।
क्या, एक मिनट रुकिए।
इसलिए सर सर और भेजे नहीं आपको, सोचा कि आप बिजी हैं।
नहीं नहीं नहीं, क्या बात कर रहे हैं, आपने एक तो फॉर्मेशन में भेजी थी पुलिस स्टॉप की।
हाँ सर वही सर। सर आप, आपने सीन नहीं किया ना सर, दो तीन लोग है तो इसलिए सर और से, सेंड नहीं किया आपको।
जी नहीं, हमें आपका मैसेज पूरी तरह से याद था, उसमें बुल स्टॉप लिखा था, हमने प्रैक्टिस करने के लिए दिया था आपको, क्या बोलते हैं, अच्छा ये वन आवर का उसमें था वीडियो, हमने आपको लास्ट वीक वीडियो भेजे थे ना,
हाँ सर, तो मैं जो मतलब फॉर्मेशन हो रहा है कि वो सही है कि नहीं वो मार्क करके आपको भेजा था ना तो Whatsapp में।
भेजिए, हाँ वो भेजिए हमको, वो आपके लिए हमने नहीं बोला था, हमने बोला था जो वन आवर की एक्सरसाइज करने के लिए हमने जिनको कहा था, ये उनके लिए बात बोली थी।
तो हाँ सर।
अच्छा अच्छा सर सर अभी तक मतलब मेरा मतलब आप देखे हैं सर लेकिन आपका सीन नहीं दिखा रहा है।
हम्म, अच्छा।
वो बुल स्टॉप आप जो बोले।
नहीं, वो देख चुके हैं हम।
अच्छा सर मेरा सीन दिखा नहीं रहा है तो इसलिए हम सोचे कि आप देखें नहीं।
बुलिश स्टॉप का एक ही तो आपने चार्ट भेजा है, वो भी शायद थर्सडे को भेजा था।
हाँ सर थर्सडे को।
अच्छे से याद है। ठीक है, आप भेजिए और भी चार्ट्स जो भी हैं तो और भी भेजिएगा हमको।
सर आपने कुछ okay sir thank you so much.
Okay,
Sir good evening.
good evening.
Sir ये जो फर्स्ट मीटिंग था उसमें मैं ले नहीं पाया था, एक्चुअली में मेरा नेटवर्क इशू था तो मैं करना कनेक्ट नहीं पाया, तो मुझे रिकॉर्डिंग मिल जाएगा क्या आज का?
लास्ट संडे क्लास की?
नहीं सर, अभी आज का जो क्लास है सर, इस क्लास में जो फर्स्ट मीटिंग था, सेकंड टाइम फिर रिज्वाइन किए थे उस समय तो मैं था, लेकिन फर्स्ट में जो आपने Falling Rose बता दिया है वो मैं एक्चुअली मैं उसमें था नहीं, तो मुझे रिकॉर्डिंग चाहिए था।
हाँ। हाँ हाँ। चलिए ठीक है, हम कल देखेंगे। हो सकता है हम ये क्लास आपकी पब्लिश ही करेंगे, पूरी क्लास पब्लिश कर देंगे।
चलिए ठीक है सर, ओके।
पब्लिश करेंगे, खुद देखिएगा।
Thank you sir.
ठीक है।
ठीक है, ओके, नो प्रॉब्लम। बाकी सर मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ उसमें, आपको मैं शेयर करूंगा चार्ट कुछ।
हाँ। Okay okay okay. Ghanshyam mic mute करिए अपना।
Hello, good evening sir.
Good evening Ghanshyam, बोलिए।
सर मेरे डाउट नहीं था सर, मतलब वो ऑब्जर्वेशन जो बोलते हैं ना कम टाइम फ्रेम पे बात हो गई थी सर अपनी फोन पे, फिर भी सर मतलब ऐसा कन्विक्शन नहीं हो रहा है जो आपको आप बोले ना कि ऑब्जर्व करना लो टाइम फ्रेम पे, तो एक्चुअली उधर फिर कंफ्यूजन आता है।
हम्म हम्म हम्म
मैं देखता तो रहता हूँ सर चार्ट, आधा आधा घंटा एक एक घंटा देखता हूँ, फिर भी मतलब सर ना कन्विक्शन नहीं आ पाता है कि मतलब मैं जो कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ।
हम्म।
तो वो सर एक बार दिखा देते आप लो टाइम फ्रेम पे तो सही होता है ऐसा ऑब्जर्वेशन।
सही है ना, फॉर्मेशन सही है, जितने भी आपने चार्ट्स भेजे ठीक है। बाकी ब- बहुत ज़्यादा कोई परफेक्ट मार्किंग आपकी नहीं है। एक दो तीन, हाँ ये सही है, ये वाला भी ठीक है। इससे हाँ दोबारा में जो भेजे उसमें थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट, लेकिन पहले वाले में नहीं थे, पहले वाले तो बहुत ही ज़्यादा बेकार थे।
वो सर कंफ्यूजन था वो, मतलब मैं डाउट था वही वो एक्चुअली सही है क्या नहीं है ऐसा।
हम्म। पहले वाले जो आपने भेजे तो वो तुमने Whatsapp पर ही आपको बता दिया था उसी समय, सारे बेकार थे, सब बेकार थे।
हाँ।
हाँ उसके बाद में आपने जो भेजे हैं वो कल में या आज में शायद भेजे हैं, वो सारे सही हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम्म, ठीक है बाकी।
वही सर वो मतलब ज्यादा नहीं भेजता हूँ मैं एकदम, अभी भी है मेरे पास चार पांच वो मैं बोला सर मतलब बिजी रहेंगे वही आप एकदम इतने सारे दस पंद्रह एकदम से भेज दूँ तो सही नहीं रहेगा ना सर।
हम्म हम्म,
वजह से।
ठीक है।
पर वही सर लो टाइम फ्रेम पे ना जो लाइव मार्केट में मतलब लेवल्स पे एक्चुअली ऑब्जर्व क्या करना है ना वो समझ नहीं पाता हूँ सर।
हम्म। हाँ हाँ। मत करिए, अभी हमने बोला ना आपको सिर्फ ये देखना है। अब आप बोलो कि हमने यहाँ पर एक लेवल तो चलिए आपने Falling Rose से बोला, हमने ड्रॉ कर लिया, अब यहाँ पर क्या करें, एंट्री कैसे लें? सिर्फ एक ही कैंडल तो टच हुई है, यहाँ पर भी एक ही कैंडल टच हुई है, एंट्री कैसे लें, क्या ऑब्जर्व करें? एक्चुअली ऑब्जर्व सिर्फ इतना ही करना है कि जो लेवल है ना वो लेवल किस तरह से आपके प्राइस को इफेक्ट कर रहा है, सिर्फ ये देखो। ऐसी क्या बात है कि प्राइस यहाँ से सीधे सीधे ऊपर और इसी जगह से रिजेक्ट होकर के सीधे क्लोज गए और सीधे गैप डाउन दे दी यहाँ पर, तो इसकी क्या प्योरिटी हो सकती है, मतलब क- ये जो एरिया है ना इसकी इंपॉर्टेंस क्या हो सकती है, इतन, इतनी सी चीज़ देखनी है। बाकी ना आपको यहाँ पर एंट्री देखनी ना शॉर्ट और बाइंग कुछ नहीं देखना है। समझ रहे हैं ना हम बोल क्या रहे हैं,
वही सर वो समझ नहीं हाँ सर समझ सर।
है ना? सिर्फ एक लेवल निकालो। अभी देखो हमने दो तीन बार सेम प्राइस जो price action है वो हमने बनाया था कि ये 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 बना रहे हैं ना हम, बार बार यही चीज़ बना रहे हैं। ये देखो आप कितनी अच्छी तरह से इस तरह का पॉइंट निकाल पा रहे हो। क्या ये जो एरिया, ये जो पॉइंट अभी हम लोगों ने ड्रॉ किया, ये कुछ आपको इस तरह का लग रहा है, नहीं लग रहा है?
हाँ।
क्योंकि ये ड्राइंग है तो हम बहुत अच्छे से जि-, जिधर जितना मन, जितना अच्छे से मन होगा उतना से ड्रॉ कर देंगे। लेकिन जब लाइव मार्केट में जाओगे तो बिल्कुल आपको ड्राइंग के अकॉर्डिंग नहीं मिलेगा, वो कुछ इस तरह का मिलेगा। ये
वही सर एक्चुअली ना वही समझ नहीं पाता। अच्छा।
यही चीज़ समझनी है बस, इसी की प्रैक्टिस करनी है, बाकी और कुछ नहीं करना है।
वही क्योंकि सर वो टाइम फ्रेम पे मैं लेवल वगैरह सब प्लॉट कर लेता था, पर एक्चुअली मतलब समझ नहीं पा रहा था कि मतलब आप क्या करना चाहते हो, मतलब हमारे से क्या करवाना चाहते हो, तो वही सही कर रहा हूँ, सही पाथ पे हूँ, नहीं तो फिर अगर गलत जगह कुछ गलत ऑब्जर्व कर रहा हूँ, मतलब कर ही नहीं रहा हूँ, जो कर रहा हूँ वो सब गलत है, फिर उसका मतलब रिजल्ट नहीं मिल पाएगा ना सर, इसके वजह से वो डाउट था।
हम्म। हम्म। चलिए ठीक है, ऐसा कुछ डाउट वाउट रहता तो कॉल कर लिया करिए हमको सीधे।
ठीक है।
हम्म।